Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो आपका S S C C H S L, C P O और फेज़ ट्वेल्व का एग्ज़ाम होने वाला है, उसके लिए लास्ट छः महीनों के top most important current affairs के प्रश्न को जो है इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो जो भी कैंडिडेट्स इस बार S S C C H S L, C P O और फेज़ ट्वेल्व का एग्ज़ाम देने वाले हैं, मैं आपको हंड्रेड परसेंट ये गारंटी देता हूं कि आपके इन एग्ज़ामों में जो है यहाँ से प्रश्न जरूर पूछे जाएंगे। तो वीडियो को जो है लास्ट तक जरूर देखिएगा। और आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो एस एस सी के किसी भी एग्ज़ाम का रियल अपडेट पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपका पहला क्वेश्चन है कि भारतीय नौसेना के नए उप प्रमुख जो है ये कौन बने हैं। तो देखिए, हाल ही में भारतीय नौसेना के जो है नए उप प्रमुख जो है ये कृष्णा स्वामीनाथन को जो है वो बनाया गया है। तो कृष्णा स्वामीनाथन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा भारतीय नौसेना की बात कर ले तो देखिए, भारतीय नौसेना की जो स्थापना है ना ये आपका छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हुआ था और इनका जो मुख्यालय है ये आपका नई दिल्ली में स्थित है। और हाल ही में जो आपके नौसेना के जो प्रमुख भी जो बनाए गए हैं ये दिनेश कुमार त्रिपाठी को बनाया गया है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि किसे अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार दो हज़ार चौबीस से जो है सम्मानित किया गया है। तो देखिए, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार दो हज़ार चौबीस से जो है ये जेनी एरपनबेक को जो है वो सम्मानित किया गया है। तो ऑप्शन ए जेनी एरपनबेक आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात कर ले तो देखिए, साल दो हज़ार चौबीस का अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जो है ये कैरोस पुस्तक के लिए लेखिका जेनी एरपनबेक को जो वो दिया गया है और इस पुस्तक के जो अनुवादक है ना ये आपके माइकल हॉफमैन है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि जेपी एनबर सॉरी एपरनबेक जो है ये पहली जर्मन लेखिका है जिन्हें बुकर पुरस्कार से जो वो सम्मानित किया गया है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि वर्ष दो हज़ार चौबीस में व्लादिमीर पुतिन ने जो है कौन सी बार रूस के राष्ट्रपति के रूप में जो है ये शपथ लिए हैं। तो देखिए, वर्ष दो हज़ार तेईस में चौबीस में व्लादिमीर पुतिन ने जो है ये पांचवी बार राष्ट्रपति के रूप में जो है ये रूस के राष्ट्रपति के रूप में जो है ये शपथ लिए हैं। तो ऑप्शन ए पांचवी बार आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर रूस की बात कर ले तो देखिए, रूस जो है ये आपका यूरोप और एशिया महादेश महाद्वीप में जो है एक स्थित देश है और रूस की जो राजधानी है ना ये आपका मॉस्को है और यहाँ की जो मुद्रा है वो आपका रूसी रूबल है। और रूस के जो वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं ये आपके मिखाइल मिशुस्टिन हैं। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि वर्ष दो हज़ार छब्बीस में ए एफ सी महिला एशियाई कप की जो मेजबानी है ना ये किस देश के द्वारा जो है वो किया जाएगा। तो देखिए, वर्ष दो हज़ार छब्बीस में ए एफ सी महिला एशियाई कप की जो मेज़बानी है ना, ये आपके ऑस्ट्रेलिया देश के द्वारा जो है वो किया जाएगा। तो ऑप्शन सी ऑस्ट्रेलिया आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर ए एफ सी का फुल फॉर्म की बात कर ले तो देखिए ए एफ सी का जो फुल फॉर्म होता है ना, ये आपके एशियन फुटबॉल काउंसिल होता है। और इसके जो दो हज़ार छब्बीस में जो आपका इक्कीसवां संस्करण होगा ये आपका ऑस्ट्रेलिया देश में आयोजित किया जाएगा। वहीं अगर दो हज़ार उनतीस की बात कर ले तो देखिए दो हज़ार उनतीस में जो इसका आयोजन है ना, ये आपके उज्बेकिस्तान में जो है इसका आयोजन किया जाएगा। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आगामी खेल प्रतियोगिताओं के बारे में देख लेते हैं, जहां से एग्जाम में आपके प्रश्न बन सकते हैं। जैसे कि अगर ग्रीष्मकालीन ओलंपिक की बात कर ले तो देखिए तैंतीसवां जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल दो हज़ार चौबीस जो होगा ये आपका पेरिस फ्रांस में आयोजित किया जाएगा। चौंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल जो है ये आपका दो हज़ार अट्ठाईस में संयुक्त राज्य अमेरिका के जो है लॉस एंजलिस शहर में जो है ये आपका आयोजित किया जाएगा। पैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल की बात कर ले तो ये जो आपका दो हज़ार बत्तीस में आयोजित किया जाएगा और ये जो आपका ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन में आयोजित किया जाएगा। इसके अलावा एग्जाम में यहाँ से प्रश्न बनता है कि ग्रीष्मकालीन ओलंपिक जो है ये कितने वर्षों के अंतराल में आयोजित किया जाता है। तो देखिए ये जो आपका चार वर्षों के अंतराल में आयोजित किया जाता है। इसके अलावा शीतकालीन ओलंपिक होता है, ये भी आपका चार वर्षों के अंतराल में आयोजित किया जाता है। और चौबीसवां जो शीतकालीन खेल है ये आपका दो हज़ार बाईस में हुआ था, जो कि आपका बीजिंग चीन में आयोजित किया गया था। पच्चीसवां शीतकालीन खेल की बात कर ले तो ये जो आपका दो हज़ार छब्बीस में आयोजित किया जाएगा और ये जो आपके इटली के मिलान और कॉर्टिनिया शहर में जो है ये आयोजित किया जाएगा। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। तो ये तो आपका ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन ओलंपिक हो गया। इसके अलावा अगर युवा ओलंपिक खेल की बात कर ले तो देखिए चौथा जो शीतकालीन युवा ओलंपिक खेल है ना, ये आपका दो हज़ार चौबीस में आयोजित किया जाएगा, जो कि दक्षिण कोरिया में आयोजित किया जाएगा। वहीं अगर चौथा ग्रीष्मकालीन युवा ओलंपिक खेल की बात कर ले तो ये जो आपका दो हज़ार छब्बीस में आयोजित किया जाएगा और ये जो आपका सेनेगल के डकार में आयोजित किया जाएगा। अब हम लोग बात कर लेते हैं आई सी सी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप की। तो देखिए इसका जो दो हज़ार चौबीस में आयोजन है ये आपका अमेरिका और वेस्टइंडीज़ देश में जो है ये आपका संयुक्त रूप से आयोजित किया जा रहा है। और देखिए इससे पहले जो आपका दो हज़ार बाईस में आई सी सी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप हुआ था उसका जो आयोजन है वो आपका ऑस्ट्रेलिया देश में किया गया था और इसके जो विजेता टीम रहा था वो आपका इंग्लैंड देश रहा था। वहीं अगर दो हज़ार छब्बीस आई सी सी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप की बात कर ले तो ये जो आपका भारत और श्रीलंका में संयुक्त रूप से जो है ये आपका आयोजित किया जाएगा। दो हज़ार अट्ठाईस के आई सी सी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप की बात कर ले तो ये जो आपका ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में आयोजित किया जाएगा। इसके अलावा दो हज़ार तीस आई सी सी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप की बात कर ले तो ये आपका इंग्लैंड, वेल्स, आयरलैंड और स्कॉटलैंड देश में ये जो आपका संयुक्त रूप से आयोजित किया जाएगा। और देखिए ये जो आपका आई सी सी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप होता है ना, ये आपके दो सालों के अंतराल में जो ये आपका आयोजित किया जाता है।
ये तो आपका हो गया पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप की। आई सी सी पुरुष अगर ओ डी आई विश्व कप की बात कर ले तो इसका जो आयोजन है ये आपका दो हज़ार तेईस में भारत देश में जो है ये आपका आयोजित किया गया था और इसमें जो विजेता टीम रहा था ना वो आपका ऑस्ट्रेलिया देश रहा था और उप विजेता जो है ये आपका भारत देश रहा था। इसके अलावा अगर बात कर ले एशियाई खेलों के बारे में तो देखिए उन्नीसवें एशियाई खेल का जो आयोजन है ये आपका दो हज़ार बाईस में किया जाना था, लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से जो है ये आपका दो हज़ार तेईस में आयोजित किया गया था। और ये जो है कहाँ पर आयोजित किया गया था तो ये जो आपका चीन के हांगझाऊ शहर में आयोजित किया गया था। बीसवें एशियाई खेल की बात कर लें तो ये जो आपका दो हज़ार छब्बीस में आयोजित किया जाएगा, जो कि आपके जापान के नागोया शहर में आयोजित किया जाएगा। इक्कीसवें एशियाई खेल जो है ये आपका दो हज़ार तीस में आयोजित किया जाएगा, जो कि आपके कतर के दोहा में आयोजित किया जाएगा। बाईसवां एशियाई खेल जो है ये आपका दो हज़ार चौंतीस में आयोजित किया जाएगा और ये जो आपके सऊदी अरब के जो है रियाद में आयोजित किया जाएगा। इसके अलावा अगर बाईसवें राष्ट्रमंडल खेल की बात कर ले तो देखिए बाईसवां जो राष्ट्रमंडल खेल है ना ये आपका दो हज़ार बाईस में जो है इंग्लैंड के बर्मिंघम में आयोजित किया गया था और इसमें जो भारत का पायदान रहा था ना, भारत जो इसमें चौथे पायदान पे रहा था, तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण यानी ट्राई के अध्यक्ष के रूप में जो है हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? तो देखिए ट्राई के अध्यक्ष के रूप में जो है ये आपके अनिल कुमार लाहोटी को जो है वो नियुक्त किया गया है। तो ऑप्शन सी अनिल कुमार लाहोटी आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर ट्राई के फुल फॉर्म की बात कर ले तो देखिए ट्राई का जो फुल फॉर्म होता है ना ये आपके telecom regulatory authority of India यानी भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण जो है इसका फुल फॉर्म होता है। ट्राई की जो स्थापना है ना ये आपके बीस फरवरी उन्नीस सौ संतानवे को हुआ था और इसका जो मुख्यालय ये आपका नई दिल्ली में स्थित है और इसके जो वर्तमान में अध्यक्ष हैं ये आपके अनिल कुमार लाहोटी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि प्रो कबड्डी लीग का जो दस दसवां जो संस्करण है ना इसके विजेता जो है ये कौन बने हैं? तो देखिए प्रो कबड्डी लीग के दसवें संस्करण की जो विजेता है ना ये आपके पुनेरी पलटन जो है वो बने हैं। तो ऑप्शन बी पुनेरी पलटन आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर प्रो कबड्डी लीग की बात कर ले तो ये जो आपका दसवां संस्करण था जिसके विजेता टीम जो है ये आपका पुनेरी पलटन रहा है और उप विजेता जो है ये आपके हरियाणा स्टीलर्स जो है वो बने हैं। तो आपको कमेंट करके जवाब देना कि प्रो कबड्डी लीग का जो पहला संस्करण है ना ये कब आयोजित किया गया था और इसके विजेता टीम जो है ये कौन रहा था, ये जो आप कमेंट करके जो है वो ज़रूर बताइएगा क्योंकि यहाँ से एग्जाम में प्रश्न जो है वो बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि किस देश ने पहला आपका आ, पहला UEFA women's national Nations football league दो हज़ार तेईस चौबीस का जो है खिताब जीता है? तो देखिए हाल ही में जो है ये आपका किस देश के द्वारा जो है वो जीता गया है? तो देखिए हाल ही में स्पेन देश के द्वारा जो है अपना पहला UEFA women's nations football league दो हज़ार तेईस चौबीस का जो है वो खिताब जीते हैं। तो ऑप्शन बी स्पेन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अच्छा देखिए अगर इसके उपविजेता के बारे में पूछा जाए तो देखिए इसका जो उपविजेता देश रहा है ना वो फ्रांस देश रहा है, तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि चौथे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स दो हज़ार चौबीस की पदक तालिका में जो है कौन सी यूनिवर्सिटी जो है वो शीर्ष पर रहा है? तो देखिए दो हज़ार चौबीस में जो आपका चौथा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स हुआ था ना, इसमें पदक तालिका में जो है ये चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी जो है ये आपके पहले स्थान पे जो है वो रहा है। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा के आई यू जी की बात कर लें तो देखिए इसका जो आयोजन है ना ये आपका सत्रह से उनतीस फरवरी दो हज़ार चौबीस को जो है ये आपके असम के गुवाहाटी में आयोजित किया गया था और इसका जो शुभंकर रहा था ना ये आपका अष्टलक्ष्मी रहा था। और टॉप थ्री अगर यूनिवर्सिटी की बात कर लें तो देखिए इसमें पदक तालिका में पहले स्थान पे जो आपका यूनिवर्सिटी रहा है ये चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी रहा है। चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने जो इसमें बत्तीस गोल्ड, अठारह सिल्वर और इक्कीस जो है वो कांस्य पदक जीते हैं। दूसरे स्थान पे जो आपका लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी रहा है जो कि आपके बीस गोल्ड, चौदह सिल्वर और आठ जो है वो ब्रॉन्ज मेडल जो है वो जीता गया है। थर्ड स्थान पे जो है आपके गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी रहे हैं जो कि बारह स्वर्ण पदक, बीस रजत पदक और उन्नीस जो है वो कांस्य पदक जीते हैं। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि सीमा सुरक्षा बल यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की जो पहली महिला स्नाइपर जो है ये कौन बनी है? तो देखिए बी एस एफ की पहली महिला स्नाइपर जो है ये सुमन कुमारी बनी है। तो ऑप्शन डी सुमन कुमारी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर बी एस एफ की बात कर लें तो देखिए बी एस एफ की जो स्थापना है ना ये आपका एक दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को किया गया था और इसका जो मुख्यालय ये आपका नई दिल्ली में स्थित है। और वर्तमान में जो आपके बी एस एफ के जो अध्यक्ष है ना ये नितिन अग्रवाल है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि पाकिस्तान के चौबीसवें प्रधानमंत्री जो है ये कौन बने हैं? तो देखिए हाल ही में पाकिस्तान के जो चौबीसवें प्रधानमंत्री है ना ये शहबाज शरीफ को जो है वो बनाया गया है। तो शहबाज शरीफ आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि किस देश की एलिसा डी आंद्रा मर्दोजा को जो है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स यानी एफ ए टी एफ का नया अध्यक्ष जो है नियुक्त किया गया है। तो देखिए ये जो आपका एलिसा डी आंद्रा मद्रोजा है ये जो आपका मैक्सिको देश की है और इन्हें जो हाल ही में एफ ए टी एफ का नया अध्यक्ष जो वो नियुक्त किया गया है। तो ऑप्शन बी मैक्सिको आपका करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट अगर बात कर ले देश के सर्वोच्च सम्मान जो कि आपका भारत रत्न है, और दो हज़ार चौबीस में जो है भारत रत्न से जो है ये किसे सम्मानित किया गया है? तो देखिए मैं आपको बता दूं कि भारत रत्न दो हज़ार चौबीस से जो है टोटल आपके पांच लोगों को जो है वो सम्मानित किया गया है। और वो पांच लोग कौन कौन से हैं? तो पहले आपके कर्पूरी ठाकुर जिन्हें मरणोपरांत जो है वो सम्मानित किया गया है। सेकंड आपके जो है नरसिम्हा रॉय हैं जिन्हें मरणोपरांत जो है वो आपका भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। थर्ड आपके चौधरी चरण सिंह को जो है मरणोपरांत जो है वो सम्मानित किया गया है। एम एस स्वामीनाथन को जो है मरणोपरांत जो है वो सम्मानित किया गया है। और लाल कृष्ण आडवाणी, ये पांच लोगों को जो है दो हज़ार चौबीस में भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। तो ऑप्शन एफ उपयुक्त सभी जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर भारत रत्न की बात कर ले तो देखिए भारत रत्न जो है ये भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है और इसकी जो स्थापना ये आपका उन्नीस सौ चौवन में किया गया था। और उन्नीस सौ चौवन में जब भारत रत्न की स्थापना किया गया था उनमें तीन व्यक्तियों को जो है ये सबसे पहले भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि भारत रत्न के जो प्राप्तकर्ताएँ होते हैं ना उन्हें जो है क्या क्या दिया जाता है, तो उन्हें जो है राष्ट्रपति के द्वारा हस्ताक्षरित एक प्रमाण पत्र और एक पीतल के पत्ते के आकार का जो है पदक दिया जाता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि उत्तराखंड हाई कोर्ट की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश जो है हाल ही में कौन बनी है? तो देखिए उत्तराखंड हाई कोर्ट की जो पहली महिला मुख्य न्यायाधीश है ना ये रितु बाहरी बनी है। तो ऑप्शन सी रितु बाहरी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि सिट्रो सिट्रोन का नया ब्रांड एम्बेसडर जो है ये किसे नियुक्त किया गया है? तो देखिए सिट्रोन का जो नया ब्रांड एम्बेसडर है ना ये महेंद्र सिंह धोनी को जो है वो नियुक्त किया गया है। तो महेंद्र सिंह धोनी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि किस राज्य में थाईपुसम दो हज़ार चौबीस उत्सव जो है ये मनाया गया है? तो देखिए थाईपुसम दो हज़ार चौबीस उत्सव जो है ये तमिलनाडु राज्य में मनाया गया है। अगर एग्जाम में पूछा जाए कि थाईपुसम त्यौहार जो है ये किस राज्य में मनाया जाता है तो ये आपके तमिलनाडु राज्य में मनाया जाता है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि टेनिस टूर्नामेंट की ए टी पी डबल्स रैंकिंग में जो है विश्व नंबर के एक स्थान पर पहुंचने वाले जो है सबसे उम्र दराज वाले व्यक्ति जो है ये कौन बन गए हैं? तो देखिए ए टी पी डबल रैंकिंग में विश्व नंबर एक स्थान पर पहुंचने वाले जो है सबसे उम्र दराज के जो व्यक्ति बने हैं ना ये भारत के रोहन बोपन्ना बने हैं। तो रोहन बोपन्ना आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि किस राज्य में ओम की आकृति वाला शिव मंदिर में आश्रम बनकर जो है ये आपका तैयार हुआ है? तो ये आपके पाली राजस्थान में जो ये बनकर तैयार हुआ है। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि डेटा गोपनीयता दिवस यानी डेटा प्राइवेसी डे दो हज़ार चौबीस जो है ये कब मनाया गया है? तो देखिए डेटा प्राइवेसी डे दो हज़ार चौबीस जो है ये अट्ठाईस जनवरी को जो है वो मनाया गया है। तो अट्ठाईस जनवरी आपका करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए किसी भी दिवस के बारे में अगर पूछा जाए ना तो उसकी थीम जो आप जरूर देख लीजिए। तो देखिए इसका जो थीम रहा था ना वो अपने डेटा पर नियंत्रण रखे यानी take control of your data, ये जो है इसका थीम जो है वो दो हज़ार चौबीस का रहा था।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि विश्व कुष्ठ दिवस दो हज़ार चौबीस यानी वर्ल्ड लेप्रोसी डे दो हज़ार चौबीस जो है ये कब मनाया गया है? तो देखिए वर्ल्ड लेप्रोसी डे दो हज़ार चौबीस जो है ये भी आपका अट्ठाईस जनवरी को मनाया गया है। तो अट्ठाईस जनवरी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर इसके थीम की बात कर ले तो देखिए इसका जो थीम रहा था ना ये आपका बीट लेप्रोसी यानी कुष्ठ रोग को हराएं, ये जो आपका दो हज़ार चौबीस का थीम रहा था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि नौवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री पद की जो शपथ है ना ये किसने ली है? तो देखिए हाल ही में जो है नीतीश कुमार ने जो है बिहार के नौवीं मुख्यमंत्री पद की जो है वो शपथ लिए हैं। तो नीतीश कुमार आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि ऑस्ट्रेलियन ओपन दो हज़ार चौबीस पुरुष एकल का जो खिताब है ना ये किसने जीता है? तो देखिए दो हज़ार चौबीस का ऑस्ट्रेलियन ओपन में पुरुष एकल का जो खिताब है ना ये आपके इटली के जननिक सिनर ने जो वो जीता है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। तो ये तो हो गया आपका पुरुष एकल का। ऑस्ट्रेलियन ओपन दो हज़ार चौबीस अगर महिला एकल के बारे में पूछा जाए तो देखिए महिला एकल की जो विजेता रही है ना ये आपके बेलारूस देश के अरीना सबालेंका जो है इसकी विजेता बनी है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि उनहत्तरवां फिल्म फेयर पुरस्कार दो हज़ार चौबीस में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का जो पुरस्कार है ना ये किसने जीता है? तो देखिए उनहत्तरवें फिल्म फेयर पुरस्कार दो हज़ार चौबीस में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का जो पुरस्कार है ना ये एनिमल मूवी के लिए जो है रणबीर कपूर ने जो है वो जीता है। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। अब वहीं अगर अभिनेत्री की बात कर ले तो देखिए इसमें जो सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का जो अवार्ड है ना ये रॉकी और रानी की प्रेम कहानी फिल्म के लिए जो है आलिया भट्ट ने जो है वो जीता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि वर्ष दो हज़ार चौबीस में कितने लोगों को जो है कीर्ति चक्र जो है वो प्रदान किया गया है। तो देखिए दो हज़ार चौबीस में जो कीर्ति चक्र है ना ये टोटल छः लोगों को जो है वो प्रदान किया गया है। तो ऑप्शन बी छः लोग आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि भारतीय सेना यानी इंडियन आर्मी में जो है सूबेदार के पद पर पदोन्नत होने वाली जो है ये पहली महिला जो है ये कौन बनी है? तो देखिए भारतीय सेना में सूबेदार के पद पर पदोन्नत होने वाली जो है ये प्रीति रजक जो है ये पहली महिला बनी है। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि किस देश ने पहला F I H hockey five S महिला विश्व कप दो हज़ार चौबीस का जो खिताब है वो जीता है? तो हाल ही में देखिए तो देखिए नीदरलैंड देश के द्वारा जो अपना पहला F I H hockey five S महिला विश्व कप दो हज़ार चौबीस का जो खिताब है वो जीता गया है। तो ऑप्शन ए नीदरलैंड आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि जनवरी दो हज़ार चौबीस में भारत और किस देश आ, किस देश की सेना के बीच जो है पहला संयुक्त सैन्य अभ्यास सदा तंसीक का आयोजन जो है वो किया गया है। तो देखिए सदा तंसीक का जो आयोजन है ना ये आपके भारत और सऊदी अरब देश के बीच जो है वो किया गया है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और ये जो आपका सदा तंसीक जो आपका पहला जो संयुक्त सैन्य अभ्यास था जो कि आपका भारत और संयुक्त अरब के द्वारा जो है वो आयोजित किया गया था, और इसका जो आयोजन है ये कहाँ पर हुआ था? तो देखिए इसका जो आयोजन स्थल है ना ये आपके महाजन के राजस्थान में आयोजित किया गया था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि कौन सा देश भ्रष्टाचार बोध सूचकांक दो हज़ार तेईस यानी करप्शन परसेप्शन इंडेक्स दो हज़ार तेईस की सूची में जो है पहले स्थान पे है? तो देखिए करप्शन परसेप्शन इंडेक्स दो हज़ार तेईस में पहले स्थान पे जो आपका देश रहा है ये आपका डेनमार्क देश रहा है। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर इस सूची की बात कर ले तो देखिए टॉप थ्री आपके जो देश रहे हैं, पहले स्थान पे जो आपका डेनमार्क रहा है, दूसरे स्थान पे आपका फिनलैंड देश रहा है और तीसरे स्थान पे जो आपका न्यूजीलैंड देश रहा है। वहीं अगर बात कर ले ये जो आपका ट्रांसपेरेंसी ये जो है किसके द्वारा जारी किया जाता है, तो ये जो आपका ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा जो वो जारी किया जाता है। और इसमें जो भारत का रैंक रहा था वो तिरानवे पायदान पे भारत जो वो रहा था। वहीं अगर दो हज़ार बाईस में भारत के स्थान की बात कर लें तो इसमें जो है भारत पचासीवें स्थान पे रहा था। वहीं अगर आखिरी स्थान की बात कर लें तो सोमा सोमालिया जो है इसमें ये आखिरी स्थान पे जो है वो देश रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड में किस मंत्रालय की जो है झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार मिला है? तो देखिए पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड में ये जो आपका संस्कृति मंत्रालय है ना, इनकी झांकी को जो है सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार जो है वो दिया गया है। तो ऑप्शन ए संस्कृति मंत्रालय आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात कर लें तो देखिए संस्कृति मंत्रालय की जो झांकी रहा था ये आपका भारत लोकतंत्र की जननी, ये जो आपका इस थीम पर जो वो आधारित जो वो रहा था। और राज्यों में अगर पूछा जाए कि सर्वश्रेष्ठ झांकी का जो पुरस्कार है ना ये किसे दिया गया था, तो देखिए राज्यों में जो सर्वश्रेष्ठ झांकी का जो पुरस्कार है ना ये आपके उड़ीसा राज्य को जो वो दिया गया था। और उड़ीसा की झांकी का जो थीम क्या रहा था, तो देखिए इसका जो थीम रहा था ना वो आपके विकसित भारत में महिला सशक्तिकरण, ये जो आपका थीम रहा था। वहीं अगर गणतंत्र दिवस दो हज़ार चौबीस में मुख्य अतिथि के तौर पे जो ये किन्हें आमंत्रित किया गया था, तो ये जो आपके फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन को जो है वो आपका अतिथि के तौर पे जो है वो आपके आमंत्रित किए गए थे। गणतंत्र दिवस दो हज़ार चौबीस का थीम जो ये क्या रहा था, तो देखिए विकसित भारत और भारत लोकतंत्र की मातृका, ये जो है दो हज़ार चौबीस की थीम रहा था। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है, भारत में पहली हिम तेंदुआ जो गणना के अनुसार जो है किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में हिम तेंदुओं की जो आबादी है ना ये सबसे अधिक है। तो देखिए हाल ही में आपका हिम तेंदुओं की जो गणना किया गया था और इसके अकॉर्डिंग जो आपका केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में जो है सबसे आबादी जो है वो सबसे ज़्यादा हिम तेंदुओं का, और कितना है तो ये आपका चार सौ सतहत्तर है। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि मलेशिया के सत्रहवें राजा जो है ये कौन बने हैं, तो देखिए हाल ही में मलेशिया के सत्रहवें राजा जो है ये सुल्तान इब्राहिम बने हैं। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, इसके अलावा अगर मलेशिया की बात कर ले तो देखिए मलेशिया की राजधानी जो ये आपका कुआलालंपुर है और यहाँ की जो मुद्रा है ना ये आपके मलेशियाई रिंगित है और यहाँ के जो वर्तमान में प्रधानमंत्री है ये आपके अनवर इब्राहिम है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि एक समंदर मेरे अंदर, ये जो हाल ही में पुस्तक है ना ये किसके द्वारा जो है वो लिखा गया है? तो देखिए एक समंदर मेरे अंदर ये जो पुस्तक है ना ये आपके संजीव कुमार जोशी के द्वारा जो है वो लिखा गया है। तो option A doctor Sanjeev Kumar Joshi आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि अजाली असोमनी ये जो है किस देश के चौथी बार जो है ये राष्ट्रपति बने हैं? तो देखिए हाल ही में अजाली असोमनी जो है ये कोमोरोस देश के जो है ये चौथी बार जो है वो राष्ट्रपति बने हैं। तो ऑप्शन ए कोमोरोस आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर कोमोरोस की बात कर ले तो ये जो आपका अफ्रीका महाद्वीप में स्थित एक देश है और यहाँ की जो मुद्रा वो आपका फ्रैंक है और यहाँ की जो राजधानी है ना वो आपका मोरोनी है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि भारत के किस स्थान पर जो है छिपकली की एक नई प्रजाति अगस्त्य गामा एक एज इसकी जो खोज है वो किया गया है। तो देखिए छिपकली की एक नई प्रजाति अगस्त्य गामा एज की जो खोज है ना ये आपके कहाँ पर किया गया है? तो ये आपके पश्चिमी घाट में जो है वो किया गया है। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने जो है दिल्ली में डेव कनेक्ट दो हज़ार चौबीस के दौरान आदित्य योजना की जो शुरुआत है ना वो किए हैं और इसका जो संबंध है ये किस क्षेत्र से है? तो देखिए हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा जो है दो हज़ार चौबीस में आदित्य योजना जो है वो शुरुआत किया गया है और ये जो आपका आदित्य योजना का जो संबंध है ना ये आपके रक्षा क्षेत्र से है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार दो हज़ार चौबीस ये जो है किसे सम्मानित किया गया है? तो देखिए दो हज़ार चौबीस में महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से जो है ये आपके डॉक्टर प्रदीप महाजन को जो है वो सम्मानित किया गया है। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। और ये जो है इन्हें किसे किस लिए जो है वो सम्मानित किया गया है यानी क्यों दिया गया है? तो ये जो आपके पुनर्योजी चिकित्सा के क्षेत्र में जो है उनके योगदान के लिए जो है वो दिया गया है। वहीं अगर डॉक्टर प्रदीप महाजन की बात कर ले तो ये जो आपके स्टेम स्टेम are x अस्पताल और अनुसंधान केंद्र के संस्थापक और अध्यक्ष और साथ ही साथ जो ये आपके प्रबंध निदेशक हैं। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि विश्व वन जीवस वन्य जीव दिवस दो हज़ार चौबीस जो है ये कब मनाया गया है? तो देखिए विश्व वन्य जीव जीव दिवस दो हज़ार चौबीस जो है ये आपके तीन मार्च को जो है वो मनाया गया है। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो। इसके अलावा बात कर ले विश्व वन्य जीव दिवस, इसका जो थीम है दो हज़ार चौबीस का वो क्या रहा था? तो देखिए इसका जो थीम रहा था ना वो कनेक्टिंग पीपल एंड प्लेनेट, इसके अलावा exploring digital innovation in wild life conservation, ये जो आपका दो हज़ार चौबीस का थीम रहा था। अगर हिंदी में बात कर ले तो देखिए लोगों और ग्रह को जोड़ना, वन्य जीव संरक्षण में डिजिटल नवाचार की खोज, ये जो आपका दो हज़ार चौबीस का थीम रहा था। और विश्व वन्य जीव दिवस की जो घोषणा है ना ये दो हज़ार तेरह में संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा जो वो किया गया था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि मार्च दो हज़ार चौबीस में किस राज्य में जो है चापचर कूट त्यौहार जो वो मनाया गया है? तो देखिए मार्च दो हज़ार चौबीस में ये जो आपका मिजोरम राज्य के द्वारा जो है ये चापचर कूट त्यौहार जो वो मनाया गया है। तो मिजोरम आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि मार्च दो हज़ार चौबीस में बंगाल की खाड़ी में खोजी गई हेड शील्ड समुद्री स्लग की जो नई प्रजाति का नाम जो है ये किसके नाम पर रखा गया है? तो देखिए हाल ही में आपके हेड शील्ड समुद्री स्लग की जो खोज है वो किया गया था और इसके नई प्रजाति का नाम जो है ये आपके द्रौपदी मुर्मू के नाम पे जो है वो रखा गया है। तो ऑप्शन डी द्रौपदी मुर्मू आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि अप्रैल दो हज़ार चौबीस में आई सी सी ने भारत के किस पूर्व क्रिकेटर को जो है आई सी सी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप दो हज़ार चौबीस का राजदूत यानी ब्रांड एम्बेसडर जो है वो घोषित किया है? तो देखिए आई सी सी के द्वारा आपके युवराज सिंह को जो है ये टी ट्वेंटी विश्व कप दो हज़ार चौबीस का ब्रांड एम्बेसडर जो है वो नियुक्त किया गया है। तो युवराज सिंह आपका करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए मैं आपको बता दूं कि युवराज सिंह के साथ साथ जो है ये आपके क्रिस गेल और उसैन बोल्ट को भी जो है वो आपके ब्रांड एम्बेसडर के रूप में जो है वो नियुक्त किया गया है। तो अगर युवराज सिंह ऑप्शन में ना दिया रहे तो फिर आपको क्रिस गेल या फिर उसैन बोल्ट जो है ये दोनों में से कोई एक दिया रहेगा। तो आपको तीनों में से जो भी दिया रहे वो आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि इंडियाज न्यूक्लियर टाइटन्स इसके पुस्तक जो है ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो देखिए हाल ही में इंडियाज न्यूक्लियर टाइटन्स पुस्तक जो है ये आपके सौम्या अवस्थी और सपना बरुआ के द्वारा संयुक्त रूप से जो है वो लिखा गया है। तो ऑप्शन सी ए और बी दोनों आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि मार्च दो हज़ार चौबीस में माताबरी पेरा और रिगनाई पचरा को जी I tag जो है वो दिया गया है, ये जो आपका किस राज्य से संबंधित है? तो ये जो आपका किस राज्य से, तो ये आपके त्रिपुरा राज्य से संबंधित है। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि साइमन हैरिस जो है ये किस देश के सबसे युवा प्रधानमंत्री बने हैं? तो देखिए साइमन हैरिस जो है ये आयरलैंड देश के जो है सबसे युवा प्रधानमंत्री जो वो बने हैं। आप इनका फोटो भी जो है यहाँ पर देख सकते हैं। तो ऑप्शन डी आयरलैंड आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि विश्व क्षय रोग दिवस यानी वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे दो हज़ार चौबीस जो है ये कब मनाया गया है? तो देखिए विश्व क्षय रोग दिवस जो है ये आपका चौबीस मार्च को जो है वो मनाया गया है। तो ऑप्शन बी चौबीस मार्च आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले विश्व क्षय रोग दिवस दो हज़ार चौबीस का थीम क्या रहा था? तो देखिए yes we we can end end T B, ये जो आपका दो हज़ार चौबीस का जो है वो थीम रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि इकहत्तरवां मिस वर्ल्ड दो हज़ार चौबीस इसका जो खिताब है ना ये किसने जीता है? तो देखिए इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड दो हज़ार चौबीस का का जो खिताब है ना ये चेक गणराज्य की क्रिस्टीना पिचकोवा ने जो वो जीता है। तो क्रिस्टीना पिचकोवा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर सत्तरवीं, देखिए मैं आपको बता दूं कि जो आपके मिस वर्ल्ड होते हैं ना उनसे पहले जो मिस वर्ल्ड होती है यानी इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड को दो हज़ार चौबीस का जो ताज है ये किसने पहनाया था? तो देखिए जो भी सत्तरवीं मिस वर्ल्ड की जो विजेता रहेगी ना वो इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड को जो है वो आपका यहाँ पर जो वो ताज पहनाती है। तो एग्जाम में यहाँ से प्रश्न बनता है कि क्रिस्टीना पिचकोवा को जो ताज है ना ये किसने पहनाया दो हज़ार चौबीस का? तो देखिए आपके पोलैंड की कैरोलिना विलास्कोवा ने जो है क्रिस्टीना को मिस वर्ल्ड दो हज़ार चौबीस का जो ताज है वो पहनाया है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि आगरा मेट्रो के जामा मस्जिद स्टेशन का नाम बदलकर जो वो क्या रखा गया है? तो देखिए हाल ही में आगरा मेट्रो के जामा मस्जिद स्टेशन का जो नाम है ना ये आपके मनकामेश्वर मंदिर मंदिर मेट्रो स्टेशन जो है इसका नाम बदलकर जो वो रखा गया है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि वर्ष दो हज़ार चौबीस में समलैंगिक संबंधों को अपराध घोषित करने वाला कानून जो है ये किस देश ने जो है वो पारित किया है? तो हाल ही में जो आपके इराक देश के द्वारा जो वो पारित किया गया है। तो ऑप्शन ए इराक आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि the winners mindset ये जो पुस्तक है ना ये हाल ही में किसके द्वारा जो वो लिखा गया है? तो देखिए the winners mindset mindset जो पुस्तक है ना ये आपके क्रिकेटर शेन वाटसन के द्वारा जो वो लिखा गया है। तो ऑप्शन ए शेन वाटसन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि वर्ष दो हज़ार चौबीस में एस सी ओ यानी शंघाई सहयोग संगठन रक्षा मंत्रियों की जो बैठक है ना ये कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो देखिए एस सी ओ दो हज़ार चौबीस में रक्षा मंत्रियों की जो बैठक है ना ये आपके कजाकिस्तान के अस्ताना में आयोजित किया गया था। तो अस्ताना आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर। और आज का जो आपका लास्ट क्वेश्चन है जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि किस विश्वविद्यालय में उत्तर भारत का पहला मानव डी एन ए बैंक जो है वो बनाया जा रहा है। जहाँ पे ऑप्शन में आपका अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, सेकंड ऑप्शन बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, थर्ड आपका दिल्ली विश्वविद्यालय और फोर्थ आपका लखनऊ विश्वविद्यालय। तो अगर आप रियल में एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप कमेंट करके जो वो ज़रूर बताइएगा इसका आंसर। और देखिए इतना गर्मी होने के बावजूद भी जो है मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूं, तो इससे एफर्ट के लिए जो है वो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को जो है वो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.